हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल एक एजुकेशन squad में स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं फिर आपके लिए लेकर आ गया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा प्राचीन ओलंपिक, ठीक है। और यहाँ से जितने भी क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण बन रहे थे, जिन हर वो क्वेश्चन मैंने उठाया है प्राचीन ओलंपिक से जिसकी संभावना परीक्षा में आने की थी, ठीक है, वो सारे क्वेश्चन मैंने कवर कर दिए हैं प्राचीन ओलंपिक टॉपिक से। और उम्मीद करेंगे क्वेश्चन आपको बेहद पसंद आएंगे और आपकी परीक्षा में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुई है सात सौ छिहत्तर बीसी, ठीक है। सात सौ छिहत्तर बीसी, बीसी मतलब ईसा पूर्व, यानी ईसा मसीह के जन्म के पूर्व का जो समय होता है उसमें हम बीसी लिखते हैं, बाद वाले में एडी लिखते हैं, यानी ईस्वी लिखते हैं, ठीक है। तो प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब से हुई है? सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व या बीसी में हुई है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर दो, प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ से हुई है? क्वेश्चन आ जाता है कि मतलब इनकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, तो ये हुई थी यूनान के नगर एलिस, ठीक है। कौन सा? यूनान में एक नगर था एलिस, एलिस में स्थित एक ओलंपिया घाटी, ठीक है, जहाँ पर इनका आयोजन होता था, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ से हुई? ओलंपिया घाटी से हुई है, ठीक है। और ओलंपिया घाटी में होने के कारण ही इनका नाम ओलंपिक पड़ा था, याद रखना। तो प्राचीन ओलंपिक खेलों की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो ओलंपिया घाटी से हुई थी। अगला है प्रश्न नंबर तीन, ओलंपिक खेलों का नाम ओलंपिक ही क्यों पड़ा? क्वेश्चन क्या है? ओलंपिक खेलों का नाम ओलंपिक ही क्यों पड़ा है? तो ओलंपिया घाटी में, ओलंपिया घाटी में आयोजन या खेले जाने के कारण इनका ओलंपिक पड़ गया है, ठीक है। <clears throat> प्रश्न नंबर चार, ओलंपिक खेल किस के सम्मान में आयोजित किए जाते थे? ठीक है, ओलंपिक जो खेल हैं ये किसके सम्मान में आयोजित किए जाते थे? तो ये थे आकाश के देवता जीएस या फिर ज्यूस लिखा मिल सकता है, ठीक है। और एक और इस तरीके से भी मिल सकता है आपको ज्यूस, ठीक है। ये तीन शब्द हो जाएंगे, जीएस, ज्यूस, और इस तरीके से भी आपको लिखा मिल सकता है, ठीक है। तो एक ही चीज़ है ये, मतलब लिखने का तरीका मतलब लोगों का अपना अलग अलग है, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, रिपीट करते हैं, ओलंपिक खेल किसके सम्मान में आयोजित किए जाते थे? तो आकाश के देवता, ठीक है, जीएस के सम्मान में आयोजित किए जाते थे। अगला देखते हैं, प्राचीन ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के अंतराल पर होता था? तो ये होता था चार वर्ष के अंतराल पर, ठीक है। अभी भी चार वर्ष के अंतराल पर ही होता है। और वो जो चार वर्ष का अंतराल होता है उसको क्या कहते हैं? ओलंपियाड कहते हैं। जो खेलों के बीच का जो अंतर होता है उसको ओलंपियाड कहते हैं, ठीक है। अगले देखते हैं, अगला क्या है क्वेश्चन, प्राचीन ओलंपिक विजेता को उपहार स्वरूप क्या दिया जाता था? तो एक पेड़ होता था जैतून का पेड़, ठीक है। तो जो ओलंपिक विजेता होता था, विनर होता था, उसको क्या किया जाता था?
और जैतून के पत्ते द्वारा बनी माला या उसको मतलब जैतून की पत्तियों द्वारा या पत्तों द्वारा बना मुकुट या माला उपहार स्वरूप पहनाया जाता था या दिया जाता था, ठीक है। तो वही क्वेश्चन आ जाता है परीक्षा में कि ओलंपिक प्राचीन ओलंपिक विजेता को उपहार स्वरूप क्या दिया जाता था? तो जैतून के पत्ते का बना हुआ माला या मुकुट दिया जाता था, ठीक है। कहीं कहीं पे आप टहनी भी लिखी मिल सकती है डाल, ठीक है। तो <clears throat> चलिए अगला देखते हैं। शुरुआत में ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने दिन के लिए किया जाता था? तो शुरू, जब शुरू में ये स्टार्ट हुए थे, ठीक है, सात सौ छिहत्तर बीसी में, तब उस समय इनकी जो शुरुआत हुए थे तो ये एक दिन के लिए आयोजन होता था, ठीक है। और इसमें होता क्या था कि वो पैरों द्वारा दौड़ जो होती है, सिर्फ और सिर्फ वही खेल खिलाया जाता था, ठीक है। जो दौड़ होती थी, दौड़ कराई जाती थी, एक ही इवेंट होता था, ठीक है। और फिर उसके बाद जब कुछ समय और बीता तो उसके बाद फिर क्या हुआ, ये, ये खेल हो मतलब जब खेलों की तादाद उसमें ज़्यादा हो गई, पहले एक खेल था, फिर दो हुए, चार हुए, पाँच हुए, दस हुए, ऐसे करके धीरे धीरे जो खेल बढ़ते गए, तो अब एक दिन में तो संभव नहीं था, तो इसलिए एक दिन से इनको पाँच दिन कर दिया गया, ठीक है। अगला देखते हैं, प्राचीन ओलंपिक खेल कब से कब तक चले हैं, ठीक है। तो ये चले हैं सात सौ छिहत्तर बीसी से तीन सौ तिरानवे एडी तक, ठीक है। सात सौ छिहत्तर बीसी से तीन सौ तिरानवे एडी तक चले हैं। और आपको कहीं कहीं पे ये तिरानवे के बजाय चौरानवे भी मिलेगा, तीन सौ चौरानवे, लेकिन जो तीन सौ तिरानवे है ये ज़्यादा प्रमाणिक है, ठीक है। आपको मिल सकता है अधिकांशतः बुकों में, किताबों में या कहीं भी आप देखेंगे तो तीन सौ तिरानवे ही पाएंगे, लेकिन कहीं कहीं कुछ किताबों में या आ, कुछ जो माध्यम हैं वहाँ पर ये मतलब तीन सौ चौरानवे भी लिखा है, ठीक है। तो ये माइंड में सेटअप बना लेना, तीन सौ तिरानवे ज़्यादा सूटेबल है, बाकी याद रखना है आपको तीन सौ चौरानवे भी, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो है यही माना जाएगा सात सौ छिहत्तर बीसी से तीन सौ तिरानवे एडी तक, ठीक है। और ये लगातार कब तक चले थे? तो ये लगातार जो prachin Olympic गेम थे तो ये लगातार लगभग बारह सौ वर्षों तक हुए थे, ठीक है। अगला है प्रश्न नंबर नौ, दो ओलंपिक खेलों के बीच चार वर्ष की समय अवधि को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं ओलंपियाड, ठीक है। यानी जो मान लो अभी जो मान लो एक ओलंपिक हुआ, ठीक है, फिर उसके बाद कब होगा? प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है, तो अभी जो हुआ है तो उसके फिर बाद में चार वर्ष बाद होगा, ठीक है, आज के चार वर्ष बाद होगा, तो जो बीच का चार वर्ष का टाइम होगा, ठीक है, उस टाइम को, वो जो टाइम होता है उस टाइम को क्या कहते हैं? ओलंपियाड कहते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं, प्राचीन ओलंपिक खेलों पर सर्वप्रथम किस राजा ने प्रतिबंध लगाया था? तो ये राजा था थियोडोसियस, ठीक है, थियोडोसियस प्रथम था, ठीक है। और ये कब इसने प्रतिबंध लगाया था? तो ये प्रतिबंध लगाया था तीन सौ तिरानवे एडी में, ठीक है, यानी ईस्वी में, तीन सौ तिरानवे ईस्वी में प्रतिबंध लगाया था। लेकिन इसमें मतलब बताया, जानकारी के हिसाब से बताया जो जाता है कि ये प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन कुछ कुछ खेल होते रहते थे, ठीक है, पूर्णतया मतलब प्रतिबंध नहीं था, उसने लगा दिया था, लेकिन कभी कभार कुछ खेल होते रहते थे, ठीक है। फिर आगे जो इसका पुत्र था एक, ठीक है, पुत्र था, उसका भी जिक्र आएगा अगले क्वेश्चन में, उस पर बता देंगे आपको, ठीक है। ये देखो, प्राचीन ओलंपिक खेलों को किस राजा ने स्थायी रूप से ख़त्म कर दिया था, ठीक है। जो इसका जो थियोडोसियस प्रथम था, ये वाला, ठीक है, थियोडोसियस प्रथम जो था तीन सौ तिरानवे में इसने प्रतिबंध लगाया था, लेकिन उसके बाद कुछ खेल खेलों का आयोजन हुआ था, लेकिन बाद में फिर इसका जो एक पुत्र हुआ था, ठीक है, थियोडोसियस द्वितीय, ठीक है, उसने क्या किया था, इसको पूरी तरीके से नष्ट करा दिया था, ठीक है। तो अभी इसको क्वेश्चन ले लेते हैं, फिर इसके साथ में डिफी मतलब डिफाइन करते हैं। प्राचीन क्या है क्वेश्चन, प्राचीन ओलंपिक खेलों को किस राजा ने स्थायी रूप से ख़त्म कर दिया था? तो ये था थियो थियोडोसियस द्वितीय, ठीक है, कौन था? थियोडोसियस द्वितीय था, यानी सेकेंड। और इन्होंने इसने क्या किया था, जो स्थल था जहाँ पर ओलंपिक का आयोजित हो, ओलंपिक खेलों का आयोजन होता था, उस स्थल को ही ध्वस्त करा दिया, नष्ट कर दिया था, ठीक है। और इसके नष्ट करने के बाद एकदम वो मतलब उसको तोड़ फोड़ दिया था, नष्ट करा दिया था, जला दिया था। फिर उसके बाद एक नदी वहीं पड़ोस में नदी थी, इम्फीटियस, कौन सी कौन सी थी? इफिटियस, ठीक है, इफिटियस नदी थी, उसमें एक प्राकृतिक आपदा आई, उसमें बाढ़ आ गई और जो बचे हुए कुछ अवशेष रह गए थे वो भी इस बाढ़ में नष्ट हो गए, ठीक है। तो वही क्वेश्चन आ जाता है कि प्रतिबंध किसने लगाया, तो प्रतिबंध लगाया था तीन सौ तिरानवे में थियोडोसियस प्रथम ने। फिर उसके बाद पूर्ण रूप से खत्म किसने किया दिया या ध्वंस किसने करा दिया, थियोडोसियस सेकंड या द्वितीय ने, ठीक है। इसने क्या किया, नष्ट कर दिया था और बाद में एक इफिटियस नदी में बाढ़ आने के कारण जो बचे हुए अवशेष थे वो भी नष्ट हो गए थे। अगला देख लेते हैं, प्राचीन ओलंपिक खेलों में सर्वप्रथम एकमात्र प्रतियोगिता होती थी। तो जब इनकी शुरुआत हुई थी उस समय प्राचीन ओलंपिक खेलों की, तब क्या होता था, पैरों की दौड़ यानी पैदल दौड़ होती थी, ठीक है। जैसे हम दौड़ते हैं सौ मीटर, दो सौ मीटर, चार सौ मीटर, इस तरीके से दौड़ होती थी। तो सिर्फ पैदल होती है, ना कि मोटरसाइकिल या कार या घोड़े से, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ पैदल दौड़ होती थी, ठीक है। अगला देखते हैं, जो क्या क्वेश्चन था हमारा, बारह नंबर क्या था, प्राचीन ओलंपिक खेलों में सर्वप्रथम एकमात्र प्रतियोगिता कौन सी थी, तो ये पैरों द्वारा दौड़ होती थी, ठीक है। अगला देख लेते हैं, यहाँ पे थोड़ा रिपीट हो गया है, ठीक है। हम्म क्या है, पैदल दौड़, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तेरह, प्राचीन ओलंपिक खेलों का प्रथम विजेता कौन था? क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखना, ठीक है। तो ये था कोरिबस, ठीक है। प्राचीन ओलंपिक खेलों का प्रथम विजेता जो था वो कोरिबस था। और ए, कौन सी दौड़ में या किस इवेंट में इसने, तो प्रथम मतलब बात वही आ गई, जो पहले ओलंपिक शुरू हुए थे तो उसमें एकमात्र प्रतियोगिता होती थी, वो भी दौड़, ठीक है। और कितने मीटर की या कितने गज की, तो ये गज की बात करी जाए तो 200 गज की दौड़ होती थी, और गज मतलब बोले तो यार्ड, ठीक है, 200 यार्ड की दौड़ होती थी, उसमें इन्होंने ये पहला विजेता था कोरिबस, ठीक है। तो क्वेश्चन आ जाता है कि प्रारंभ प्रारंभ प्राचीन ओलंपिक खेलों का प्रथम विजेता कौन था, तो ये था कोरिबस, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चौदह, प्राचीन ओलंपिक खेलों में कौन भाग ले सकता था? तो इसमें मुख्य रूप से भाग कौन ले सकता था? यूनान के पुरुष भाग ले सकते थे, ठीक है। यूनान के जो नागरिक थे यानी पुरुष जो थे वही भाग ले सकते थे। और इसमें महिला व जो दास थे, गुलाम थे, ठीक है, महिला और गुलाम यानी दास के मतलब प्रतिबंधित थे, इसमें नहीं भाग ले सकते थे, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, प्राचीन ओलंपिक खेलों में कौन भाग ले सकता है? तो जो यूनान था, यूनान के जो पुरुष थे वही लोग भाग ले सकते थे, और ना कि महिला और दास जो थे इनके लिए प्रतिबंध था, ना तो ये खेल सकते थे ना ही देख, महिलाएं तो खेल भी देख भी नहीं सकती थी। अगला देखते हैं, किस राजा ने ओलंपिक में महिलाओं को भाग लेने व, अब यहाँ पे थोड़ा बात कर देते हैं कि महिलाओं महिलाएं किस लिए नहीं जाती थी, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था हमारा, प्राचीन ओलंपिक खेलों में कौन भाग ले सकता था? तो पुरुष, यूनान के जो पुरुष थे वो भाग ले सकते थे। महिलाओं को क्यों नहीं मतलब वहाँ जाने दिया था? तो महिलाओं में उसमें होता था जो गेम होते थे, ठीक है, उसमें नग्न अवस्था में निर्वस्त्र जो है गेम होते थे, जो जो उसके एथलीट या खिलाड़ी थे वो क्या करते थे, वो विदाउट कपड़ों के मतलब वो खेल खेलते थे, तो ठीक है। तो इसलिए महिलाओं का सम्मान उन, उस समय उन महिलाओं का बहुत सम्मान किया जाता था, तो उसी सम्मान को बरकरार रखने के लिए महिलाओं के लिए मतलब वहाँ मतलब प्रतिबंध लगाया था कि महिलाएं इस स्थान पर नहीं आ सकती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, किस राजा ने ओलंपिक में महिलाओं को भाग लेने के लिए स्थान तक भाग लेने व स्थान तक जाने की अनुमति दी, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ एक बार, किस राजा ने ओलंपिक में महिलाओं को भाग लेने व स्थान तक जाने की अनुमति दी थी? तो ये था आगस्टस, ठीक है। कौन था? आगस्टस राजा था। अगला है, कीचड़ स्नान कहाँ प्रसिद्ध थी? तो ये थी यूनान में, ठीक है। अगला देखते हैं, स्पार्टा काल को क्या कहा जाता है? तो इसको क्लासिक युग कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? क्लासिक युग या शास्त्रीय काल कहा जाता है, ठीक है। क्लासिक युग या शास्त्रीय काल कहा जाता है।
अगला है प्रश्न नंबर अठारह, स्पार्टा में शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो ये था मैन ऑफ एक्शन, ठीक है, जो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य था तो मैन ऑफ एक्शन, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस है, पाइथियन खेल किस के पाइथियन खेल किसके सम्मान में आयोजित किए जाते थे? तो ये थे भगवान अपोलो के, ठीक है, भगवान अपोलो के सम्मान में आयोजित किए जाते थे। और ये भगवान अपोलो कौन थे? ये सूर्य का देवता इनको कहा जाता था, ठीक है, सूर्य का देवता माना जाता था। और ये जो पाइथियन गेम्स थे, ठीक है, ये कब कराए जाते थे? ये सर ये कहाँ कराए जाते थे? तो ये इनका जो आयोजन स्थल था वो डेल्फी नामक स्थान था, वहाँ पर इनका आयोजन होता था। और इसमें होता क्या था? संगीत उत्सव होता था, गाना बजाना होता था, ठीक है। जो पाइथियन खेल है तो ये भगवान अपोलो के सम्मान में, मतलब भगवान अपोलो के सम्मान में आयोजित किए जाते थे। और अपोलो को सूर्य का देवता भी माना जाता है। और ये बात पूछ ले कि पाइथन गेम कहाँ होते थे, तो डेल्फी, ठीक है, कहाँ पे? डेल्फी में इनका आयोजन होता था, आयोजन स्थल था डेल्फी। और किसका आयोजन होता था, किस खेल का? तो इसमें संगीत उत्सव मनाया जाता था, ठीक है, गाना बजाना होता था। अगला देख लेते हैं, पाइथन खेल प्रत्येक ओलंपियाड में कितने वर्षों पर कराए जाते थे? ठीक है, क्वेश्चन क्या है ध्यान से पढ़िएगा। पाइथियन खेल प्रत्येक ओलंपियाड, ओलंपियाड मतलब दो खेलों के बीच का जो चार वर्ष का समय है उसको ओलंपियाड बोलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन है हमारा, पाइथियन खेल प्रत्येक ओलंपियाड में कितने वर्षों पर कराए जाते थे? तो पाइथियन गेम प्रत्येक तीन वर्षों के अंतराल पर कराए जाते थे। अगला है इस्थीमियन, ठीक है, क्या है? इस्थीमी, इस्थीमियन खेल किसके सम्मान में आयोजित कराए जाते थे? तो ये था पोसीडॉन, पोसीडॉन देवता, ठीक है, कौन था? पोसीडॉन देवता के सम्मान में इस्थमियन गेम कराए जाते थे, ठीक है। और जो पोसीडॉन देवता था उसे भी समुद्र का देवता भी कहा जाता है, ठीक है। समुद्र का देवता किसे कहते हैं? तो पोसीडॉन को कहते हैं, ठीक है। और ये कहाँ पर आयोजित होता था? स्थल जहाँ पर आयोजित होता था उसका स्थल क्या था? तो ये था कोरिथ, ठीक है, कोरिथ। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर बाईस, फिर है नीमियन, फिर फिर क्या है मिनी, ये निमियन होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है, इसमें होना चाहिए नीमियन, ठीक है। नीमियन खेल किसके सम्मान में आयोजित कराए जाते थे? तो ये भगवान जियूस के, ठीक है, यहाँ पे जीएस या जियूस कुछ भी लिखा मिल सकता है, ठीक है, कराए जाते थे। और ये गो एगोलिस, ठीक है, एगोलिस स्थान पर इनका आयोजन होता था और प्रत्येक कितने वर्षों बाद? दो वर्ष के अंतराल पर होते थे, ठीक है, प्रत्येक दो वर्ष के बाद इनका आयोजन होता था। अगला क्वेश्चन है, उत्तर एथेंस काल को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है स्वर्ण काल, ठीक है, क्या कहते हैं? स्वर्ण काल कहते हैं। किसको? उत्तर एथेंस काल को, या उत्तर एथियन काल भी कहीं कहीं लिखा मिलेगा, ठीक है, एथेंस की जगह पे एथियन, ठीक है, उत्तर एथियन काल या उत्तर एथेंस काल को क्या कहा जाता है? तो स्वर्ण काल कहा जाता है। अगला देखते हैं स्पार्टा किस नदी के किनारे स्थित है? तो ये है यूरोटस नदी के किनारे, ठीक है, स्पार्टा यूरोटस नदी के किनारे है। अगला है क्वेश्चन, ओलंपिया ग्रीस में स्थित हेरा का मंदिर किस देवी या देवता को के से संबंधित है? ठीक है, रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन, ओलंपिया ग्रीस में स्थित, ठीक है, स्थित हेरा का मंदिर किस देवी या देवता से संबंधित है? इसका आंसर आपने हमें कमेंट में बताना है, ठीक है। तो चलिए उम्मीद फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और उससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि अभी भी हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अपने यार दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।